दोस्तो जुलाई के महीने में आपको काफी सारी लॉंचिंग देखने को मिलने वाली है तो आज किस वीडियो में बात करने वाले हैं जुलाई के मंत में लॉंच होने वाली कार्ड के बारे में तो वीडियो में लास तक बने रहना आएए शुरू करते हैं सबसे पहले launching की बात करें तो वो होने जा रही है किया की तरप से जी हाँ यहाँ यहाँ पर किया की तरप से सेल्टोस का new fast lip version 4 जुलाई को unveil किया जा रहा है इस कार का front face या completely change होने वाला है जिसमें new DRL, new head lamp setup, साथी rear profile भी completely change देखने को मिलेगी और इसमें सबसे बड़ा changes के interior में होने वाला है जिसमें adas, big size instrument cluster, touch screen एंड panaromic sunroof जैसे features मिलने वाले हैं जिसकी booking start हो चुकी है और इस कार की aspect price 11 लाग रुपे से लेकर top model लिए 20 लाग रुपे तक जा सकती है अगस्त में इस कार की delivery मिलना भी शुरू हो जाएगी दूसरी launching की बात करें तो वो होने जा रही है मारुटी सुझो की तरब से आने वाली all new मारुटी सुझो की इनविक्टो की जो Toyota Innova High Cruise का ही ribage version है जिसमें आपको कुछ features को छोटकर same design and interior देखने को मिलने वाला है जो की मारुटी की एक premium MEV होने वाली है जो केवल automatic transmission के साथ 2 liter के strong hybrid engine के साथ ही आई की जो की फिलाल मारुटी की सब समेंगी कार होने वाली है जिसकी booking भी आलरेडी शुरू हो चुकी है एंड इस कार की aspect price गुनिस लाग रुपे से लेकर top model के लिए 28 लाग रुपे तक जा सकती है तीसरी launching की बात करें तो वो होने जा रही है Hyundai की तरफ से आने वाली all new micro SUV extra 3 जिसकी complete detail वीडियो का link आपको description में मिल जाएगा जिसको 10th of July को launch किया जाएगा जो कि इसके segment की काफी feature इस micro SUV होने वाली है इस कार की booking भी start हो चुकी है एंड इसकी aspect price 6,25,000 रुपे से लेकर top model के लिए 10,00,000 रुपे तक जा सकती है अगली launching की बात करें तो वो होने जा रही है Citron की तरफ से Citron C3 Aircross की जिसको जुलाई के end तक launch किया जाएगा जो कि एक 7-seater premium SUV रहने वाली है जो market में सीधा C-segment की SUV, Hyundai Creta, मारत शिजुकी Grand Bitarra, Tigon, MG Aster इसको डाकुसाग जिसी कार्ट को टंपिट करीगी इस कार की aspect price 11,30,000 रुपे से लेकर top model के से लिए 11,50,000 रुपे तक जा सकती है इस list में last launching होने जा रही है luxury segment में Audi की तरफ से Audi Q8 e-tron की जिसको जुलाई के mid तर लौँच किया जाएगा जो कि फिलाल market में विक रही Q8 को replace करेगी जिसमें थोड़े से cosmetic change के साथ update battery pack and power train का option मिल जाएगा जिससे इसकी range और भी ज़्यादा बढ़ जाएगी तो ये थी जुलाई में launch होने वाली cars की list इसमें से आपके कौन सी car का detail वीडियो चाहिए हमें comment में ज़रू बताना और वीडियो को like ओचनल को subscribe करना बिल्कुल भी मत भूलना